काफ़ी इम्प्रूवमेंट है पहले से मतलब eighty to ninety percent improvement है सर।
ठीक है। अच्छा अच्छा ठीक है मैं आपको आगे का मेडिसिन भेज।
दोस्तों, आपने अभी ये जो कन्वर्सेशन सुना, ये हमारा और हमारा एक पेशेंट का है, जिनको पिछले दो साल से सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम थी। और आज इस वीडियो में ये बताऊंगा कि कैसे इनका सेक्स प्रॉब्लम हम लोगों ने सॉल्व किया, जो कि सिर्फ दो महीना में लगभग 90 परसेंट सॉल्व हो चुका है। वो कैसे सॉल्व हुआ, हमारा क्या अप्रोच रहा, हम लोगों ने इनको ऐसी कौन कौन सी मेडिसिन खिलाई जिससे कि इनका प्रॉब्लम एकदम जड़ से समाप्त हो गया। तो आज इस वीडियो में हम लोग ये जानने वाले हैं। तो मैं Dr. Supriya Dutta और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरा इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। तो दोस्तों, ये जो पेशेंट है ये हमारे पास आए थे लास्ट ईयर दिसंबर में Online Consultation के लिए। इनको भी वही कॉमन प्रॉब्लम्स थी जो कि सेक्सुअल प्रॉब्लम्स के अंतर्गत देखी जाती है, like erectile dysfunction, premature ejaculation, lack of libido. तो यही सब प्रॉब्लम्स ये पेशेंट भी फेस कर रहा था और मेरे पास आने से पहले इनका बहुत जगह से इलाज भी चला। उनमें से दो बड़े यूट्यूब के सो कॉल्ड होम्योपैथ भी थे, जिनका वीडियोस आप लोग बड़ी चाह से देखते हो। मगर दुख की बात यह है कि किसी ने भी, किसी एक भी होम्योपैथ ने इनका केस को सही से रीड ही नहीं कर पाया, पढ़ ही नहीं पाया। ये जो पेशेंट है ये केस टेकिंग के दौरान बार बार एक ही बात को रिपीट कर रहा था, बार बार एक ही बात को दोहरा रहा था। उस पर अगर कोई एक भी होम्योपैथ ने गौर फरमाया होता तो ये जो पेशेंट है ये कब का ठीक हो गया होता और इनको मेरे पास आने की नौबत ही नहीं आती। दोस्तों, ये जो पेशेंट है इनको आज से तीन साल पहले ट्यूबरकुलोसिस यानी टीबी हुआ था और टीबी होने का बाद से ही इनको जितने भी सेक्स संबंधित प्रॉब्लम्स है वो स्टार्ट हुआ। उससे पहले ये पेशेंट बिल्कुल फिट एंड फाइन थे। ये पेशेंट बार बार दोहरा रहा था कि मुझे ये प्रॉब्लम्स नहीं थी, लेकिन जब से मुझे टीबी हुआ उसके बाद से ही मुझे ये प्रॉब्लम्स डेवलप हुई है। और उसी के बाद इनको स्टैमरिंग यानी हकलाने का प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो गया, जो कि ये पहले नहीं हकलाया करता था। तो सेक्स प्रॉब्लम और स्टैमरिंग ये दोनों ही स्टार्ट हुआ टीबी होने का बाद से, पहले इनको नहीं थी। और जब मैं इस पेशेंट का केस टेकिंग कर रहा था, इस बात को इन्होंने कम से कम दस बार दोहराया कि सर मैं इससे पहले बिल्कुल भी ठीक था, मुझे कोई भी शारीरिक प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन जब से मुझे टीबी हुआ है उसके बाद से ही ये सारी प्रॉब्लम्स डेवलप हुआ है। और इसी बात से मुझे इस पेशेंट का प्रॉब्लम का जो जड़ था, जो रूट कॉज था, वो मुझे दिख गया था। और वो जड़ है side effect of anti tubercular medication. यानी जब इनको टीबी हुआ था और टीबी के लिए जब इनको एंटी ट्यूबरकुलर मेडिसिन दी गई थी, उसी इंग्लिश मेडिसिन का ये साइड इफेक्ट है। तो अगर आज मेरा ये वीडियो कोई होम्योपैथ देख रहा है तो हमेशा एक चीज को याद रखे, when you ever come across patient who have suffered from bad effects of anti tubercular medication, so please in such cases do remember a drug name which is known as streptomycin. Streptomycin ये जो मेडिसिन है ये टीबी पेशेंट में ही दी जाती है। बट जब आपको कोई ऐसा पेशेंट मिले कि इंग्लिश ट्यूबरकुलर मेडिकेशन के बाद अगर कोई साइड इफेक्ट चालू होता है पेशेंट में और वो साइड इफेक्ट कुछ भी हो, टॉप टू बॉटम कुछ भी हो सकता है। इस केस में मैंने सेक्सुअल प्रॉब्लम और स्पीच प्रॉब्लम के लिए स्ट्रेप्टोमाइसिन का इस्तेमाल किया है, लेकिन आपका पेशेंट को अगर कोई और प्रॉब्लम है फ्रॉम टॉप टू बॉटम कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है, तो फिर आप आंख बंद करके स्ट्रेप्टोमाइसिन के बारे में सोचिएगा। लेकिन ailment after bad effects of anti tubercular medicine ही होनी चाहिए, तभी स्ट्रेप्टोमाइसिन काम करेगी, अदरवाइज नहीं। और इस पेशेंट को मैंने स्ट्रेप्टोमाइसिन 200 और 1M का एक सिंगल डोज ही दिया है अब तक, और आज तकरीबन दो महीना हो चुका है इनका ट्रीटमेंट हमारे पास चलते हुए और इनका प्रॉब्लम कम से कम 90 परसेंट तक सॉल्व हो चुका है। पिछले दो साल से वो यहाँ वहाँ के मेडिसिन खा रहे थे, लेकिन इनको कोई भी फर्क नहीं पड़ा था। लेकिन हमारे पास सिर्फ दो ही महीना ट्रीटमेंट इनका चला और इनका प्रॉब्लम कम से कम 80 टू 90 परसेंट सॉल्व हो गया। और इसी के साथ इनका जो स्टैमरिंग प्रॉब्लम थी, जो हकलाने का प्रॉब्लम थी, वो भी कम से कम 60 टू 70 परसेंट सॉल्व हो गया। मैं फिर से चाहूंगा कि आप लोग इस पेशेंट का फीडबैक एक बार पूरा सुने।
हेलो।
हेलो जी मैं बोल रहा था डॉक्टर दत्ता।
जी। जी जी।
जी आपका जो ट्रीटमेंट चल रहा है हमारे पास इरेक्टाइल डिसफंक्शन प्रीमैच्योर इजैकुलेशन का इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ सेक्स प्रॉब्लम का जो ट्रीटमेंट चल रहा है दो महीना से उसमें कितना इम्प्रूवमेंट आपको हो रहा है?
हम्म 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 जी डॉक्टर साहब जो आपका जो मेरा जो चल रहा था दवाई वगैरह वो तो चल रहा था दिसंबर से तो बहुत ही अच्छा उसका फीडबैक है मेरे तरफ से।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा।
अभी अब अब अभी काफ़ी इम्प्रूवमेंट मेरे को इसमें दिख रहा है।
अच्छा अच्छा लिबिडो वगैरह आ रहा है ना?
पहले जैसे कि पहले जैसे कि हाँ पहले जैसे कि काफ़ी दिक्कत था काफ़ी ये सब मामला में मैंने तो आपको सभी कुछ शेयर किया है हाँ हाँ शीघ्र पतन का हाँ लैक ऑफ़ अभी जो है अभी जो है डॉक्टर साहब अभी जो है डॉक्टर साहब अभी क्या हो रहा है कि अभी अभी फ़िज़िकल इंटीमेसी का डिज़ायर बढ़ रहा है इरेक्शन रह रहा है देर तक।
हाँ। हाँ शीघ्र शीघ्र पतन का समस्या था लैक ऑफ़ लिबिडो था। सीमन भी आपका बहुत पतला है। अच्छा लिबिडो इम्प्रूवमेंट हो रहा है।
मतलब बहुत सारा पॉजिटिव चीज़ हो रहा है। अब पहले जैसा नहीं रहा स्पर्म काउंट भी बढ़ रहा है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
काफ़ी अच्छा है। पहले से पहले जैसा दिक्कत नहीं है काफ़ी इम्प्रूवमेंट है पहले से। मतलब eighty to ninety percent improvement है सर।
ठीक है। अच्छा अच्छा ठीक है मैं आपको आगे का मेडिसिन भेज देता हूँ कल ठीक है?
ठीक है ठीक Thank you.
ओके।
और इस महीना मैंने इस पेशेंट को स्ट्रेप्टोमाइसिन 10 एम का एक सिंगल डोज अभी तक दे दिया है। तो इस वीडियो में आपने ये देखा कि कैसे एक सटीक होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की मदद से सिर्फ दो ही महीनों में impotency, erectile dysfunction, premature ejaculation, lack of libido, semen की क्वालिटी सभी में इंप्रूवमेंट लाया गया है। जबकि किताब में कहीं पर भी स्ट्रेप्टोमाइसिन के बारे में ये नहीं बताया गया है कि ये सेक्सुअल स्फीयर में काम करती है। तो यही है क्लासिकल Homeopathy, यही है इसकी खासियत, यही है इसकी सुंदरता। यहाँ पहले से कोई भी रेमेडी सेलेक्ट नहीं रहता है हमारे लिए, और इसीलिए Homeopathy में medicine case to case, person to person vary करता है। Fixity of ideas doesn't work in homeopathy. जब भी कोई पेशेंट आता है तो हमें नए तरीके से फिर से स्टार्ट करना पड़ता है उसके लिए। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। So thank you very much and have a good day.